केसे हैं आप लोग आई हो अच्छे ही होंगे और साम किसमें साम मुखा में दिनर बना रहे थी रात का इसमें नमक ले लिया है। नमक और हल्दी पावडर बस और कुछ नहीं, ऐसे ही चावल बना रही हूँ मैं, तो मैंने सुचा कि इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल देती हूँ, साम में बना रही हैं चावल, साम में चावल कभी बनता नहीं हूँ, वैसे साम में तो रोटी ही बनता है, सबजी रोटी ही बन क्योंकि बाहर का मसाला मुझे नहीं पसंद और वहीं धनिया पाउडर बना रहे थी दर सब्जी की तयारी भी कर लिए कर ली हूं मैं और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि नौरात्री है तो इस वक्त हम लोग तो लेसुन प्याज खाते नहीं मेरे घर में नहीं बनता और यह कर दिया थे कटहल तो कटहल तो बगएर लेसुन प्याज के अच्छा नहीं लगता है इसलिए मैंने धनिया अरावाला पेश्ट कर लिया है धनिया और हरी मिर्च है और अद्रक उसी से बना रही हूं और इसर मैं देखा रही हूं घर में क्या हो रहा है मेरी काम गेहूं की सब गेहूं फैला हुआ है पुरे घर में अभी जानते हैं कि किसानी वाला काम है तो खेती इस वक्त फाइनल होता है तो उसी में हम लोग लगे हुए हैं और यहां रखा है और बाहर है चत पे है ऐसे करके तो भी पुरा घर इसी से भरा हुआ है मेरा और अभी इस्टोर करन होता है एक साल के लिए तो दो-चार दिन बेस्त रहेंगे हम लोग इसी में तो इसलिए वीडियो नहीं आ पा रहा था लेकिन अब सोच रही हूं कि मैं डेली वीडियो अपलोड करूंगी सुबा में और देखिए यहां भी गेहूं रखा हुआ है और टीवी देख रहे हैं कै ऊदर मैंने ही अपना चावल तो मेरा हो गया है सबजी भी चौब दिया है और दिखा रही थी पूरा धर में आप लोगों को ये बेट के टीवी देखें इस रूम में टीवी है इसी रूम में मंदिल आपने देखा होगा उधर परदे के पीछे हैं इसी वाले रूम में मंदिल भी है और बाहर भी सब पढ़ा हुगा है और चट पे है भी तो और इधर दोनों बच्चे पढ़ाई कर रहे थे और जब देखे कि मम्मी कैमरा आंती हैं तो दोनों भाग रहे थे फिर बाद में मैं है चोरी से बना लिया थोड़ा सा और सब्जी चौल तो मेरा रेडी हो चुका है रात में यहीं डिनर है और एक खुशी का रूम है और त्रिवेश का रूम वाला था चाहांट पे टीवी रखा हुआ है अज कल जाता सफाई नहीं हो पा रही है कहीं भी क्योंकि पूरा घर फैला हुआ है और काम भी लगा था काम तो मैंने दिखाया नहीं क्या हो रहा था और मिस्त्री है और सब शिड़ी पे वहीं काम हो रहा था पलस्तर हो रहा था उसकी वज़े से और थोड़ा फैल गया है यह मेरा रूम है, मैं दिखा रही थी आप लोगो को, अभी पूरा घर मेरा गंदा ही हो रखा है, कहीं सफाई नहीं है कुछ, और सबजी मैंने छोक लगा दिया था, आप लोगो को दिखाया ही था, अब भून भी गया अच्छे से, और इसमें मैंने वही ले लिया है धनिया पाउडर, और हल्दी, और नमक, बस सिंपल से सबजी बनेगी, देख दें कैसी लगती है सबजी, और मैं आवाज रिकाट कर रही हूं, तब मैं बताओं आप लोगों को, कि सबजी बहुत अच्छी बनी थी, हरा दनिया, और अधरक और हरी मिर्च से ही, फिर भी ठीक थी, पर टमाटर ले लिया, और फिर डिनर करने के बाद हम लोग सो गए थे, फिर कोई वीडियो नहीं बनाया था मैंने, और फिर ये अगले दिन का वीडियो है, ठारा तारिक संडे का दिन है, और मैं नहा चुकी हूं, बाल भी कंगी कर रही थे, और सुबा से हम लोगों ने प दाल लपेड लूँगे, फिर उसके बाद थोड़ा सा फूजा फूजा करने के बाद तो फिर जाओंगे किचन में, यह है मेरा मंदिल, अभी मेरा घर पूरा ऐसे ही पड़ा है, और किचन में आ गई हूं, मैं पूजा करने के बाद, इधर मैंने चाओल रख दिया है, और दाल मैंने बना लिया है, और बस इसमें चौक लगाना है, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि लेस्न पे आज हम लोग खाते नहीं नो रातरी में, तो वह सिंपल जीरे और मिर्सी से चौक लगाऊंगे, और कुछ नहीं, टमाठर भी नहीं डालोंगी, और इधर आलू कटकर है, मैं भुजिया बनाऊंगी आलू की, और देखिए, टीवी का आखिया, कीचन में, इसी के वज़ा से सब गुस्ता हैं अभी घर में, बच्चे दोनों, बहुत जगड़ा हो रहा था, खुसी बोल लाई थे कि बम्मी, आप पापा से बोलके बातरूम में रखा दो टीवी अभी साम तक आप लोगों ने देखा वीडियो में कि उस रूम में थी टीवी, और मुझे यह भी नहीं पता था कि अभी यहां कीचन में आ जाएगा टीवी, देखिए, बैटी यह खुसी खाना खा रही है, खाना मेरा रेडियो चुका है, टीवी है, कीचन में लगा है, य अभी पर यह दोनों बच्चे जाके फूरा घर गंदा कर देथे थे, एक यहां पर सोया है, फुलके,